हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, आज क्लास ट्वेल्व बारह विषय हिंदी है, यूपी बोर्ड, और पाठ का शीर्षक है यमुना छवि। यमुना छवि। और पाठ का शीर्षक यमुना छवि, कवि का नाम भारतेंदु हरिश्चंद्र। पद, आज का जो पद है वो तीन और चार है, और तीन है परत चंद्र से प्रतिबिंब लखात है तत्, और कबहु होत सत चंद जल आवत। तो आज इन्हीं की संपूर्ण व्याख्या क्वेश्चन एंड आंसर प्रश्नोत्तर के साथ देखेंगे किस तरह के प्रश्न आ सकते हैं, क्योंकि आप जानते हैं किसी भी पद्यांश को देगा और आपसे उससे पांच प्रश्न उस पर आधारित पूछेगा। तो सबसे पहले हम पद चार को यमुना छवि, जो हमारे भारतेंदु हरिश्चंद्र जी कवि कहने चल रहे हैं, और यमुना की व्याख्या मैंने बताया है कि यमुना की पर्यायवाची आपको पता होना चाहिए। हालांकि इसमें किसी भी शब्द की वो पूछ सकता है। जैसे यमुना को हम लोग कालिंदी, सूर्यजा, रविसुता, जमुना, कृष्णा, कालगंगा, भानुजा, अर्कजा, अज रवै तनिया, अज रवि तनिया, अक्र, यम भगनी, यानी यम भगनी यमराज की बहन है यमुना जी, उन्हीं की सुंदर छवि का वर्णन वर्णन कर रहे हैं हमारे कवि महोदय भारतेंदु हरिश्चंद्र। यह एक छप्पय छंद है, पूरा यमुना छवि छप्पय छंद में लिखा गया है, मुक्तक शैली में लिखा गया है, ब्रज भाषा में लिखा गया है, आपको इसका ज्ञान होना चाहिए। ठीक है, तो पढ़ते हैं इसको। अपरत चंद्र प्रतिबिंब कहूँ जल मधि चमकायो, परत चंद्र प्रतिबिंब कहूँ जल मधि चमकायो। अपरत चंद्र प्रतिबिंब कहूँ जल मधि चमकायो। अलोल लहर लही नचत कबहु सोई मन भायो। कि परत चंद्र प्रतिबिंब कहूँ जलि मधि चमकायो। अलोल लहर लही नचत कबहु सोई मन भायो। अमानुहर दर्शन हेत चंद्र जल बसत सुहायो।
और कई तरंग कर मुकुर लिए शोभित छवि छायो। और कई राश रमन में हरि मुकुट आभा जल दिखरात है। और कई जल उर हरि मूरति बसति ता प्रतिबिंब लखात है। ये है छप्पर छंद जिसको लिखा है ये पद नंबर तीन पर पद्यांश तीन में। आइए इसमें कुछ शब्दार्थ आपको बता देते हैं ताकि आप इसको समझने में आपके लिए इजी रहे। जैसे इसमें मध्य माने होता मध्य में, लोल माने चंचल, अल्लाह माने पाकर, हेत माने के लिए, बसत माने बसता, सुहायो सुंदर, मुकुर माने दर्पण, शीशा, आईना, और रास रमन रास क्रीड़ा डर माने बीच में दिखाई देता है। ठीक, अब इसमें देखते हैं क्या बताया गया है। इसमें भाई बताया गया है चंद्रमा का जो प्रतिबिंब है, छाया जो पड़ रही है यमुना जल पर, उसके बारे में विस्तृत वर्णन और बड़े सुंदर ढंग से कवि ने किया है। क्या कहा है कवि? कह रहे हैं कि परत चंद्र प्रतिबिंब कहूं जल मध्य चमकायो, यानी यमुना के जल के मध्य, मध्य माने मध्य में पड़ता हुआ चंद्रमा का प्रतिबिंब चमकता हुआ दिखाई पड़ रहा है। अल्लोल लहर लही नचत कबहु सोई मन भा, यमुना के जल की चंचल लहरों के हिलने से चंद्रमा के हिलते हुए प्रतिबिंब को देखकर कवि कह रहा है कि जब भाई लहरें हिलेंगी तो उसमें चंद्रमा दिखाई दे रहा है, तो चंद्रमा भी हिलता है, जिसको देखकर कवि के मन में एक कल्पना हो रही है कि मानो चंद्रमा के इस प्रतिबिंब को शोभा देख करके यह लगता है कि मानो विष्णु, विष्णु जो जल में रहते हैं, विष्णु के दर्शन के लिए वह चंद्रमा जल में उतर आया हो। जब लहरें हिल चल हिलती हैं तो चंद्रमा भी हिलता है और ऐसा लगता है कि जैसे वह विष्णु के दर्शन के लिए, विष्णु के ही अवतार श्री कृष्ण है, उनके दर्शनार्थ के लिए वह जल में उतर आया हो, या वह यह सोचकर यमुना के जल में उतर आया। कह रहे हैं मनुहर दर्शन हेत चंद्र जल बसत सुहायो। अब कई तरंग माने जैसे, या कह रहे हैं यह सोचकर वह यमुना के जल में बस गया है कि जब श्री कृष्ण यमुना तट पर विहार करने, अपनी लीला और क्रीड़ा करने आएंगे तो उनके दर्शन हमें अपने आप हो जाएंगे। वाह क्या कल्पना है, जहां न पहुंचे रवि वहां पर पहुंचे कवि। बड़ी उच्च काल्पनिक बातें यहां पर कवि लिख रहे हैं। आगे कह रहे हैं कि कई तरंग कर मुकुर लिए शोभित छवि छायो। कवि कह रहे हैं चंद्रमा की छवि जल में ऐसे शोभा पा रही है, इतनी सुंदर लग रही है जैसे यमुना की लहरें अपने हाथ में चंद्रमा का प्रतिबिंब रूपी दर्पण लिए हों। कई तरंग कर लिए मुकुर शोभित, जैसे चंद्रमा रूपी दर्पण वे यमुना की लहरें अपने हाथों में ली हो, या रास क्रीड़ा में रमे हुए श्री कृष्ण के मुकुट की आभा इस चंद्रमा के प्रतिबिंब के रूप में, जैसे श्री कृष्ण जी की मुकुट वाली सुंदरता इस चंद्रमा में आ गई है, यमुना के जल में प्रतिबिंबित हो रही है। कवि चंद्रमा के प्रतिबिंब को देखकर कहता है, कल्पना कर रहा है कि यह भी हो सकता है कि यमुना के हृदय में चंद्रमा के रूप में कांतिमान भगवान श्री कृष्ण की छवि बसी हुई हो, या उन, यह प्रतिबिंब उन्हीं का हो। मतलब स्वयं भगवान श्री कृष्ण का हृदय के रूप में ये चंद्रमा जो है ना, या तो उनके मुकुट जैसा या स्वयं भगवान चंद्रमा, भगवान श्री कृष्ण के रूप में यह चंद्रमा विद्यमान हो यमुना के जल में। कई जल उर हरि मूर्ति बसत त प्रतिबिंब लखात है, माने भगवान की स्वयं प्रतिबिंब है, स्वयं भगवान श्री कृष्ण जैसे जल के रूप में चंद्रमा के रूप में विराजमान है। ये बात यहाँ पर कही गई है। बहुत सुंदर है। आइए इसको देखते हैं, इसमें क्या-क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं उसको देख लेते हैं। तो यहाँ पर चंद्रमा के सुंदर प्रतिबिंब की यमुना जल में पड़ने की वर्णन करता है कवि, और ये भाषा इसकी व्रज है, शैली मुक्तक है, छंद छप्पय है, इसमें अनुप्रास, उत्प्रेक्षा, संदेह, मानवीकरण किया गया है। चंद्रमा का नाचना, चंद्रमा का नाचना जैसे दर्पण देखना, ये सब क्या है चंद्रमा की लहरों को, ये सब मानवीकरण किया है। चंद्रमा जो लहरों के साथ नाच रहा है भाई, तो नाचता कौन है? मानव ही है ना। मानव का मतलब होता है जब, अ, प्रकृति की चीजों को, किसी भी चीज का ऐसा आचरण दिखाया जाए, ऐसा व्यवहार दिखाया जाए कि वह मानव जैसा कार्य कर रहा था, इसी को मानवीकरण कहते हैं। ठीक है। अब इसमें क्वेश्चन है जैसे प्रस्तुत क-, पद्यांश में कवि ने किसका वर्णन किया है। अगर इस तरह का प्रश्न आता है तो प्रस्तुत पद्यांश में कवि ने यमुना के जल पर पड़ते हुए चंद्रमा के प्रतिबिंब का वर्णन किया है, जिसे देखकर कवि के मन में अनेक प्रकार की कल्पनाएं उत्पन्न हो रही हैं। कभी वह उसे लहरों पर नृत्य करता हुआ प्रतीत होता है, तो कभी वह कृष्ण के मुकुट की आभा के समान प्रतीत होता है। कवि ने चंद्रमा की किन किन रूपों में कल्पना की है? ठीक है, कवि ने यमुना के यस, तो दूसरा क्वेश्चन और भी बन सकता है, जैसे कि कवि ने चंद्रमा की किन किन रूपों में कल्पना की है। भाई चंद्रमा को कवि ने यमुना नदी में देखकर, यमुना में उसकी छवि को देखकर क्या क्या कल्पना की है। तो कवि ने यमुना नदी के जल में चंद्रमा के प्रतिबिंब को देखकर तरह तरह की कल्पनाएं की हैं। कभी वह उसे पानी पर नृत्य करता हुआ दिखाई देता है, कभी वह श्री कृष्ण के मुकुट की आभा के समान प्रतीत होता है, तो कभी वह कवि को यमुना के हृदय के रूप में दिखाई देता है। ठीक है, यमुना के हृदय में चंद्र रूप में किसकी छवि बसी हुई है? जब यमुना के हृदय में चंद्र के रूप में किसकी छवि बसी हुई है? अभी तो बताया श्री कृष्ण की। यमुना के हृदय में चंद्रमा के रूप में कांतिमान भगवान श्री कृष्ण की छवि बसी हुई है। अतः यमुना जल में चमकता हुआ प्रतिबिंब चंद्रमा का ना होकर वस्तुतः श्री कृष्ण का है। हरि व लहर शब्दों के कह रहे अनेकार्थक शब्द लिखिए, माने अनेकार्थक मतलब पर्यायवाची शब्द। हरि विष्णु, हरि का होगा विष्णु, हाथी इंद्र, पहाड़। लहर का, लहर का होगा तरंग, वायु की गति, उमंग, जोश। ये जो हमारा तीसरा पद था उसका ये क्वेश्चन आंसर और उससे रिलेटेड ये थे। अब चौथे पद की ओर हम चलते हैं। चौथा पद क्या कहता है भाई? तो चौथा पद भी चलते हैं। कबहु होत सतचंद, कबहु प्रगटत दूर भाजत, कबहु होत सतचंद, कबहु प्रगटत दूरी भाजत। पवन गवन बस बिंब रूप जल में बहु साजत। आहा। अरे कबहु होत सतचंद, कबहु प्रगटत दूरी भाजत। पवन गवन बस बिंब रूप जल में बहु साजत। मनु शशि भरी अनुराग जमन जल लोटत डोले, और कई तरंग की डोर ही डोरन करत कलोले। और कै बाल गुड़ी नभ में उड़ी, कै बाल गुड़ी नभ में उड़ी, सोहत इत उत धावती। कई अवगाहत डोलत को ब्रज रमनी जल आवती, ब्रज रमनी जल आवती।
कहने का मतलब है, अब इसके शब्दार्थ है, सत माने सौ, दूर माने दूर, भाजत माने भागता है, गमन माने चलना, बहु सजात माने बहुत से शोभामान होते हैं, शशि माने चंद्रमा, अनुराग प्रेम, जमुन माने जमुना, कलोले माने क्रीड़ा खेलकूद, बालगुड़ी माने बच्चों की पतंगों को बालगुड़ी कहते हैं, धावती माने दौड़ती है, अवगाहत माने नहाकर, ब्रज रमनी माने ब्रज की नारी, आवती माने आती हुई। यहाँ पर भी भारतेंदु जल में पड़ते हुए चंद्रमा के प्रतिबिंब का सुंदर वर्णन किया है। कबहु होत सत चंद कबहु प्रगटत दूरी भाजत। कह रहे हैं कवि महोदय कि चांदनी रात में हवा के चलने से जब यमुना का जल हिलता है तब उस जल में चंद्रमा का प्रतिबिंब अनेक रूपों में सुशोभित होता है। यानी जब हिलता नहीं, देखते नहीं जल में जब कोई चीज रहती है तो जब वो हिलता है जल की लहरों, जल की लहरें हिलती हैं तो चीज बहुत बार ऊपर नीचे ऊपर नीचे कई अनेक रूपों में दिखाई देती है। यमुना के हिलते हुए जल में लहरें भी हिलती हैं, उन लहरों में कभी कभी कवि को सौ सौ चंद्रमा, कबहु होत सतचंद, कभी कभी सौ सौ चंद्रमा दिखाई देते हैं जो अनेक रूपों में सुशोभित हैं। कभी उन चंचल लहरों के साथ दूर चले जाने से चंद्रमा का प्रतिबिंब दूर भाग जाता है तो कभी अदृश्य हो जाता है, कभी दूर भाग जाएगा, कभी अदृश्य हो जाएगा। कवि के कहने का तात्पर्य है कि चंद्रमा की जो, यस, तो बहुत सुंदर वर्णन कर रहे हैं कि कबों माने कहने का कवि का तात्पर्य यहां पर है कि चंद्रमा का प्रतिबिंब लहरों के साथ कभी उनसे दूर चला जाता है, कभी वह कवि के सामने प्रकट हो जाता है, कभी आता है कभी जाता है। चंद्रमा की क्या लहरों की, माने चंद्रमा की छवि का जो यमुना की जल में लहरों के साथ आना जाना, कितना सुंदर वर्णन होता है। कभी दूर जाती लहरों के साथ छिपकर दूर भाग जाता। हवा के कारण लहरों में हिलते हुए चंद्रमा के प्रतिबिंब को देखकर ऐसा प्रतीत होता है कि मानो चंद्रमा प्रेम से पूर्ण होकर यमुना जल में जैसे डोलता फिर रहा है, जैसे वो प्रेम से श्री कृष्ण के प्रेम में जैसे वो डोल रहा है। तो कभी ऐसा लगता है मानो चंद्रमा यमुना की लहर रूपी डोरी को पकड़कर जल के झूले में झूलता हुआ आनंद क्रीड़ा, जैसे झूलते नहीं भाई, झूल रहा है, आनंद क्रीड़ा उठा रहा है। लहरों के साथ इधर उधर हिलते हुए प्रतिबिंब को देखकर कवि को ऐसा लगता है जैसे किसी बच्चे के द्वारा उड़ाई गई पतंग, बालगुड़ी होता नहीं, कै बाल गुड़ी नभ में उड़ी सोहत इत उत धावती, जैसे बच्चे के द्वारा उड़ाई गई पतंग आकाश में इधर उधर उड़ती है और सुशोभित हो रही हो, या फिर कोई ब्रज युवती, जल विहार करती हुई, माने जल से यमुना जी में स्नान करके जैसे चली आ रही हो। कवि के मन में चंद्रमा के प्रतिबिंब से संबंधित कई कल्पनाएं यहाँ पर दिखाई गई हैं कि हमारा कवि चंद्रमा के उस प्रतिबिंब को देख करके यमुना में क्या-क्या कल्पनाएं कर रहा है। यहाँ पर चंद्रमा के अनेक प्रतिबिंबों का वर्णन किया गया है कवि के द्वारा। काल्पनिक प्रतिबिंब है ये, ये सिर्फ चंद्रमा के जो वर्णन किए गए हैं ये उसके द्वारा काल्पनिक हैं, माने वो अपने मन से कह रहा है ऐसा। रस इसमें श्रृंगार है, भाषा ब्रज है, शैली मुक्तक है, छंद छप्पय है, यहाँ पर अलंकार अनुप्रास उत्प्रेक्षा दृष्टांत है। अब इसमें कुछ प्रश्नोत्तर देख लेते हैं। प्रश्नोत्तर में जैसे अगर आप पूछता है कवि को यमुना नदी के जल पर पड़ रहे प्रति चंद्रमा के प्रतिबिंब को देखकर क्या अनुभूति होती है, क्या अनुभूति, क्या सोचता है, क्या कैसा फील होता है, क्या महसूस करता है। तो कवि जब यमुना नदी के जल पर चंद्रमा के प्रतिबिंब को देखता है तो कभी उसे लहरों पर सौ सौ चंद्रमा दिखाई देते हैं, कभी वह उसे दूर जाकर अदृश्य होता अनुभूत होता है, कभी वह उससे जल में झूला झूलते हुए प्रतीत होता है, तो कभी उसे उसमें बच्चों द्वारा उड़ाई गई पतंग की अनुभूत होती है। रेखांकित तो रेखांकित जो भी आएगा, जो लाइन अंडरलाइन की जाएगी, मैंने पूरा प्रश्न, पूरे पद्यांश का मैंने वर्णन अर्थ बताया है, व्याख्या की है, एक्सप्लेन किया है, तो आप किसी का भी लिख दीजिएगा भाई। आगे है, अगर इस प्रकार का प्रश्न आता है, इस पद्यांश में कवि ने किस प्रसंग का वर्णन किया है, तो इस पद्यांश में कवि ने यमुना के जल पर पड़ने वाले चंद्रमा के प्रतिबिंब का वर्णन किया है। चंद्रमा का यह रूप कवि को अपनी ओर आकर्षित कर रहा है, जिसे देखकर कवि के मन में भिन्न भिन्न प्रकार की कल्पनाएं प्रकट हो रही हैं। कै बाल गुड़ी नभ में उड़ी सोहत इत उत धावती पंक्ति का कह रहा है, इसका अर्थ बताइए। तो प्रस्तुत पंक्ति में कवि यमुना के जल पर चंद्रमा के प्रतिबिंब को देखकर कल्पना करते हुए कहता है, यमुना की लहरों पर चंद्रमा का हिलता हुआ प्रतिबिंब ऐसे प्रतीत हो रहा है मानो किसी बच्चे की पतंग, छोटी सी पतंग आकाश में हवा के जोर से इधर उधर हिलती हुई दिख प्रतीत होती है। जैसे कोई पतंग हिल रही हो ऐसे चंद्रमा हिल रहा है। और कौन जैसे डोर से वो हिलाता है, हवा के द्वारा वो हिलती डुलती वैसे चंद्रमा की, यमुना की लहरें चंद्रमा को हिला रही हैं। शशि व नभ के दो दो पर्यायवाची कह रहा है लिखने के लिए। तो शशि माने चंद्रमा होता है, राकेश, और चंद्रमा चांद। वैसे ही नभ माने आकाश, गगन, व्योम, ये सब इसके क्या है? पर्यायवाची हैं। तो इस प्रकार से ये दो पद्यांश तीन और चार इसके समाप्त होते हैं। और कवि की कल्पना का क्या आकार लिया है, कितनी सुंदर यमुना छवि का वर्णन किया इस कवि ने। आप भी इसे ऐसे ही पढ़िए और इसका आनंद उठाइए, क्योंकि कहा गया है ना कि निज भाषा उन्नतिया है और सब उन्नति के मूल, और बिन निज भाषा ज्ञान के मिटे नहीं एक शूल। ये जो छप्पय छंद है, छप्पय छंद का मतलब जिसमें छह चरण हैं और जिसमें आपके छह चरण होते हैं, छह लाइनें हैं, ये छप्पय है। और इसमें छप्पय में ही आपको बताया जाता है कि जो इसमें किससे बना होता है, रोला और उल्लाला के मिलने से जो छंद बनता है उसे छप्पय छंद कहते हैं। प्रथम चार लाइनें इसकी क्या है, रोला है। अंतिम की दो लाइनें इसकी उल्लाला होती हैं। प्रथम की चार लाइनों में, प्रथम की चार लाइनों में चौबीस चौबीस मात्राएं, जबकि अंतिम दो लाइनों में अट्ठाईस अट्ठाईस या छब्बीस छब्बीस मात्राएं होती हैं। और इसका आप इसको गिनेंगे तो आप इसको पाएंगे। तो अपनी भाषा को सीखिए, अपने देश का नाम रोशन कीजिए, क्योंकि मैंने बताया भी ना कि अपनी भाषा के बिना सीखे अपने देश का कल्याण नहीं है। अपनी भाषा को सीखिए, तन मन से सीखिए। ठीक है, इसी के साथ इस क्लास को यहीं पर एंड करेंगे और आप इसको एंजॉय करिए। अगर ये अच्छा लगे तो आप इसको लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करिएगा। Thank you very much.